नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके खास चैनल रेडिट में। आज मैं लेकर आपके सामने शिक्षा की दार्शनिक पृष्ठभूमि by doctor लक्ष्मीलाल के ओड। जी हाँ दोस्तों, इस इन राइटर को डॉक्टर एल के ओड के नाम से भी जाना जाता है, जो काफ़ी फेमस है। शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार द्वारा पेशकश है, राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी राजस्थान सरकार द्वारा ये प्रकाशित की जाती है। तो एल के ओड के नाम से ही फेमस है ये बुक। आज हम इसका रिव्यू करेंगे, आपको बता दें ये किस किस क्षेत्र में काफ़ी महत्वपूर्ण पुस्तक है। अगर आप यूजीसी नेट पीजीटी की तैयारी कर रहे हो तो शिक्षा के जो दार्शनिक है, जो आपकी फिलोसफी है, उसका पूरा एरिया ये बुक कवर कर देती है। आज इसका रिव्यू करेंगे और जांचेंगे कि कितना दम है इस बुक में और कितने रिव्यू के हकदार ये पुस्तक है। हर एक टॉपर्स के द्वारा जो यूजीसी नेट टॉप करता है उनके द्वारा अगर वे एजुकेशन के फील्ड से, हिंदी मीडियम से है, तो इस बुक को रिकमेंडेड ज़रूर करते हैं। यही चेक करेंगे क्या वाकई इस बुक में इतना दम है या नहीं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस पुस्तक के प्राइस टैग की। <clears throat> तो प्राइस टैग की बात करूं तो जैसे आप जानते हैं राजस्थान ग्रंथ अकादमी जो पुस्तकें होती है काफ़ी सस्ती होती है, एक सौ चालीस रुपये इसका एम आर पी है। और अगर हम बात करें इसमें नंबर ऑफ पेजेस की तो इसमें आपको तीन सौ पंद्रह नंबर ऑफ पेजेस देखने को मिलते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके अंदर के मटेरियल की, क्या-क्या मटेरियल आपको देखने को मिलता है। जैसे ही आप पुस्तक को खोलते हैं तो इसके अंदर यहाँ पर देखो प्राइस लिखा हुआ है। आगे चलेंगे, प्रथम संस्करण के बारे में बातचीत की गई है, प्रथम संस्करण में क्या खास था। इसके बाद विषय सूची दी गई है। आइए विषय सूची के बारे में थोड़ा बात कर ले। विषय सूची में आपको क्या-क्या देखने को मिलता है। विषय सूची में शिक्षा तथा दर्शन, अंतः संबंध तथा व्याप्ति, भौतिकवाद तथा शिक्षा, प्रकृतिवाद तथा शिक्षा, मानववाद तथा शिक्षा, शिक्षा में आदर्शवाद, अर्थ क्रियावाद तथा शिक्षा, यथार्थवाद तथा शिक्षा, अस्तित्ववाद तथा शिक्षा, भारतीय शिक्षा दर्शन की प्रस्तावना, उपनिषदों का शिक्षा दर्शन, श्रीमद् भागवत गीता का शिक्षा दर्शन, जैन दर्शन में शिक्षा, बौद्ध शिक्षा दर्शन, सांख्य योग का शिक्षा दर्शन, न्याय दर्शन में शिक्षा, वेदांत का शिक्षा दर्शन, आधुनिक भारतीय चिंतन तथा शिक्षा, राजनीतिक चिंतन तथा शिक्षा, आर्थिक चिंतन तथा शिक्षा, पाठ्यक्रम के दार्शनिक, मनोवैज्ञानिक एवं समाजशास्त्रीय आधार, संदर्भ ग्रंथों की सूची। तो ये है इसका रेफरेंस, मतलब टोटल आपका, अ, लास्ट में रेफरेंस दिया गया है। ये है आपकी विषय सूची, ये टॉपिक्स आपके कवर किए गए हैं इस पुस्तक के अंदर। तो चलिए अब चेक कर लेते हैं किस प्रकार का पैटर्न प्रत्येक पार्ट का यहाँ पर उपलब्ध कराया गया है। तो पहले आप <clears throat> सबसे पहले से पुस्तक आप खोलते हैं।
तो पहला पार्ट है आपका शिक्षा तथा दर्शन, अंतः संबंध तथा व्याप्ति। यहाँ से आप पढ़ना शुरू करेंगे। जैसे जैसे आप पढ़ना शुरू करेंगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर जो विद्या है उसका शाब्दिक अर्थ बताया गया है, यह संस्कृत के किन शब्दों से मिलकर बनी हुई है। सबसे नीचे आपके संस्कृत के कुछ रेफरेंसेस दिए गए हैं, कुछ श्लोक दिए गए हैं। आगे चले तो आगे इसी प्रकार पैराग्राफ दर पैराग्राफ चीज़ों को समझाया गया है। जो फंट की क्वालिटी है वो थोड़ी सी लो क्वालिटी है, जैसा आप जानते हैं राजस्थान ग्रंथ अकादमी को बहुत सारी प्रतियां प्रकाशित करनी पड़ती है, तो वे यहाँ पर ठीक ठाक प्रिंटिंग क्वालिटी का यूज़ करते हैं, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा वे प्रकाशित कर पाए। क्वालिटी थोड़ी वीक है, लेकिन फिर भी आपको समझ आ जाएगी, ठीक ठाक है। नीचे रेफरेंसेस दिए गए हैं, कोई चीज़ जैसे यहाँ पर ये एक स्टेटमेंट दिया गया है, यहाँ पर पॉइंट फाइव डाला गया है, तो फाइव डालकर यहाँ पर बताया गया है कि ये कहाँ से लिया गया है, इसका रेफरेंस क्या है। बीच बीच में छोटे मोटे डायग्राम्स आपको देखने को मिलते हैं, आप देख सकते हैं। आगे चले तो चीज़ों को पैराग्राफ दर पैराग्राफ हेडिंग वाइज चीज़ों को समझाया गया है। और जैसे ही पार्ट ख़त्म होता है, यहाँ पर पार्ट ख़त्म होता है तो तीन डब्बे यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। इसके बाद अगला पार्ट शुरू हो जाता है। तो यहाँ पर पार्ट के ख़त्म होने के बाद इस बात का तो पता चल ही जाता है कि पार्ट के लास्ट में किसी प्रकार के प्रश्न उत्तर, किसी प्रकार के आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, किसी प्रकार के आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस देखने को नहीं मिलते। आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन अपनी बुक से लगाना पड़ेगा। सिर्फ ये बुक आपके नोट्स प्रिपेयर करने के लिए बहुत अच्छी है, अदरवाइज प्रैक्टिस के लिए बुक नहीं बनी है। पार्ट खत्म होते ही अगला पार्ट शुरू हो जाता है। जैसे अगला पार्ट है भौतिकवाद तथा शिक्षा, तो यहाँ पर भी चीज़ों को बड़े अच्छे ढंग से समझाया गया है। जैसे स्टेटमेंट देखिए वन दे दिया गया है, तो वन डाल के यहाँ पर इसका रेफरेंस दिया गया है कि स्टेटमेंट लिया कहाँ से गया है। इसी प्रकार इसमें भी पैराग्राफ दर पैराग्राफ चीज़ों को समझाया गया है। अब चीज़ों को जो लैंग्वेज है वो जस्ट एवरेज है, ना ज़्यादा इजी कह सकते ना ज़्यादा डिफिकल्ट कह सकते। हाँ, बिलो टू एवरेज स्टूडेंट्स को अच्छे से समझ आ सकती है अगर वो कम से कम एक से दो बार इस बुक का अध्ययन करे, इस बुक को पढ़े। इसी प्रकार आगे चढ़ेंगे चलेंगे। ऐसा लगता है जैसे खुद में ही एक नोट्स है, ऐसा नहीं है कि इसमें से आपको नोट्स बनाने की आवश्यकता पड़ेगी कि खुद में ही नोट्स है। काफ़ी छोटी छोटी पैराग्राफ में काफ़ी चीज़ों को क्लियर कर दिया गया है और यही पैटर्न पूरी बुक में यूज़ किया गया है, जैसा आप देख सकते हैं। बीच बीच में यहाँ पर टेबल भी दी गई है जिससे कि आप चीज़ों को बहुत कम शब्दों में बहुत अच्छे तरीके से समझ सके। यही पैटर्न पूरी बुक में यूज़ किया गया। आप देख सकते हैं कहीं कहीं पे डायग्राम का भी प्रयोग किया गया है, जो अपने आप में एक पॉजिटिव चीज़ है। आगे चले तो जैसे ही चैप्टर फिनिश होता है तो लास्ट में आपके संदर्भ ग्रंथों की सूची दी गई है। यहाँ पर आपके रेफरेंस बुक, उनके राइटर वगैरह सब आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। <clears throat> और इस प्रकार यहाँ पर पाठ खत्म हो जाता है।
तो यही पैटर्न पूरी बुक में यूज़ किया गया है। अब बात कर लेते हैं इस बुक की रेटिंग की। तो इसको मैं पाँच में से पाँच की रेटिंग दूंगा। अब क्वेश्चन ये उठता है कि मैंने आधा अंक कट क्यों नहीं किया, प्रैक्टिस क्वेश्चन ना होने के कारण, ठीक है ना, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ना होने होने के कारण, प्रिंटिंग क्वालिटी थोड़ी अच्छी ना होने के कारण एक अंक, एक पॉइंट कट क्यों नहीं किया, पाँच में से पाँच रेटेड पर क्यों दे रहा हूँ। तो इसका रीज़न साफ है, क्योंकि ये जो बुक है ये वास्तव में इतना ज्ञान संजय हुए है अपने अंदर कि आपको हर एक टॉपिक क्लियर हो जाएगा। इसका मटेरियल ही इतना ज़्यादा रेटिंग गेन कर रहा है कि ये कट नहीं किया जा सकता, इसलिए पाँच में से पाँच रेटिंग की हकदार ये पुस्तक है। रेटेड पर इसको पाँच में से पाँच की रेटिंग दूंगा, काफ़ी अच्छी पुस्तक है। और अगर आप यूजीसी नेट या पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया बुक साबित होने वाली है। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ताकि इस प्रकार की बुक रिव्यू का वीडियो हम आपके लिए लेकर आते रहे। Thank you so much for watching this video.